तो दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत है इस मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूरोपियन क्रिकेट लीग टी टेन की जो मैच है vcc vs ht की तीन Dream11 की विनिंग टीम्स में आपको दिखाने वाला हूँ, जिसको कि मैंने आपको टिक करके दिखा दिया कौन सी मैच के बारे में मैं बोल रहा हूँ। अगर उस पर हमें क्लिक कर लेनी है और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो ऑफकोर्स आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा नीचे भी एक क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और my team पर जाके भी आप क्रिएट टीम कर सकते हैं। और इनफैक्ट आप अगर मल्टीपल्स टीम बनाना चाहते हैं तो my team पर जाके थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं अभी फ़िलहाल उसी पर चलने वाला हूँ, क्योंकि वहाँ पर मैंने देख सकते हैं तीन टीम्स बना के रखी भी है और वही मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा। उस पर क्लिक कर लेनी है और पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें तो तीन कीपर है यहाँ पर, ऑफकोर्स ए पोस्ते है, जेड कमल है और क्यू नॉरिस है। तो इस तरह से दोस्तों तीन कीपर है और तीनों के तीनों प्लेइंग इलेवन में शामिल है। लेकिन परफॉर्मेंस अगर देखें तो क्यू नॉरिस का ज़्यादा बेहतर रहा और अगली दो टीमों में भी कुछ ना कुछ मैं चेंजेस करके दिखाता जाऊंगा। फिलहाल एक ही कीपर के साथ हमें हर टीम में जाना है, क्योंकि आपके पास ऑलराउंडर में भी काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, आपके पास गेंदबाजी में भी काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है। तो इसीलिए यहाँ पर दो कीपर लेके हमें वेस्ट नहीं करना है। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर। तो यहाँ पर अरीफ ऑफकोर्स लेना है हमें। प्लेयर इनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है, अभी दो तीन ही मैचेस हुए, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर इनको अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। उसके बाद जी अब्बास भट्ट को लूँगा और के रहमान को भी इस टीम में शामिल कर लूँगा। यहाँ पर बैटिंग की अगर बात करूँ तो दोस्तों इसके अलावा ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है, फिर भी अगली दो टीमों में हम कुछ ना कुछ ज़रूर चेंजेस करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल अभी ऑलराउंडर पर चलता है, चल, चलना है हमें, तो यहाँ पे आपके पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है। एम सी पॉन्स, ए अहमद, उसके बाद डी स्केंटेन और मसूद, यहाँ पर बी मसूद। इस तरह से चार ऑलराउंडर्स को मैंने लिया है। इसके अलावा भी आई हुसैन है, ए वाहब कुरैशी, ये दो ऑप्शन भी बहुत ही बढ़िया है। हालांकि परफॉर्मेंस थोड़ा ख़राब है उनका, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, आप ज़रूर उन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों ऑलराउंडर हो चुके हैं, गेंदबाजी पर चलना है तो गेंदबाजी में भी आपके पास काफ़ी बढ़िया बढ़िया ऑप्शन है। जे सादरान को ले रहा हूँ मैं, एस मोनी मोमिन को लूँगा और तीसरे जो है एच सिनवारी को हम कहीं पे भी ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि इनका परफॉर्मेंस ज़्यादा ही कुछ खास रहा है। अगर बात करें इसके अलावा भी मेरे पास एफ शहजाद काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, फिलहाल मैं नहीं ले पाऊँगा। उसके अलावा भी एस अदनान है, क्यू सिद्दीकी, ये भी दो ऑप्शन है आपके पास। अभी फ़िलहाल हमारी टीम बन चुकी है तो हम इनको नहीं ले सकते और हम हमें डिसाइड करना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं, तो इसके लिए नेक्स्ट पर क्लिक करना है तो कर लेते हैं।
और सबसे पहले मैं इस टीम का कैप्टन देख सकते हैं एम सिपॉन्स को बनाऊंगा। सैंतीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने इन पर भरोसा किया एज अ कैप्टन। और इसके बाद मैं थोड़ा रिस्क लेने जाऊंगा, यहाँ पर एस बी मसूद को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जाऊंगा, क्योंकि दोस्तों इसका रीज़न आगे ज़रूर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर देखेंगे तो मेरे पास एक ही कीपर है, क्यू नोरिस, इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूँगा एज अ विकेट कीपर। अगर बात करें ए अरीफ, जी अब्बास और के रहमान, तीन बल्लेबाज है मेरे पास। ऑलराउंडर में ऑफकोर्स मेरे पास चार ऑप्शन है, एम सिपॉन्स, ए हब, हब, डी स्कैंटन और बी मसूद। तो चार ऑलराउंडर है जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए डबल पॉइंट मिलेंगे, इसीलिए इनको मैंने यहाँ पर ले लिया है। गेंदबाजी में जे सादरान, एस मोमिन, उसके बाद एच सिनवारी, तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाले। कुल मिला के काफ़ी बढ़िया और संतुलित टीम है। अगर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए या फिर बड़ी-बड़ी लीगों के लिए यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकती है ये टीम आपको, आपको जीता भी सकती है या फिर कुछ ना कुछ अच्छी खासी अर्निंग फिक्स करा के दे सकती है। वो बड़ी-बड़ी लीग्स और आपको बता दूँ, बड़ी-बड़ी लीग्स और ग्रैंड लीग लगाने के बाद आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे सिपॉन्स को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और यहाँ पर मसूद को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोस्तों दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर है और यहाँ पर सिपॉन्स को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है, लेकिन मसूद को काफ़ी कम लोगों ने पसंद दी है। लेकिन अगर ये अच्छा करते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा बेटर जोड़ी हो सकती है। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और आपको दूसरी टीम भी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। ऑफकोर्स आपको बता दूं कि मैं तीनों टीमें सेम नहीं बना सकता, क्योंकि आपको मैं अलग-अलग टीमें देना चाहता हूँ। मल्टीपल्स टीम आप लगाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। जेड कमल को ले रहा हूँ इस टाइम, इस, इस बार मैं अपनी टीम में एज अ विकेट कीपर। उसके बाद बैटिंग पर चलते तो दो ही बल्लेबाजों को लेने वाला हूँ, ए अरीफ और जी अब्बास। इसके अलावा किसी और को अभी फिलहाल मैं इस टीम में नहीं लूँगा, क्योंकि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर के रहमान को ऑलरेडी हम ट्राई कर चुके हैं, तो इसके अलावा कोई और है भी नहीं इतना कुछ खास, तो इसलिए दो ही कीपर बैट्समैन मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ, जिसका फ़ायदा हमें आगे जाके होने वाला है। सबसे पहले ऑलराउंडर्स की बात करें तो एम सिपॉज, ए हब कुरैशी, उसके बाद बी मसूद और आई हुसैन। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, आई हुसैन भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है और काफ़ी बढ़िया, काफ़ी लीग्स खेलते रहते हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो इसलिए इनको भी एक आध टीम में तो कम से कम ज़रूर लीजिएगा। वैसे तो मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आप अगर नहीं लेना चाहे तो ना लीजिए, पर मुझे लगता है ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहने वाला। डी इसके टेन को इसके इनके वजह से मुझे छोड़ना ज़रूर पड़ा है, लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों। गेंदबाजी में मेरे पास चार ऑप्शन रहने वाले। जे सादरान को ले रहा हूँ, एफ शहजाद को मैंने पिछली टीम में नहीं लिया था, इनको ज़रूर ले लूँगा।
एस मोमिन को भी इस टीम में शामिल करूंगा और इसके अलावा ऑफकोर्स एच शिनवारी को तो हम ड्रॉप नहीं कर सकते, इनको ड्रॉप करना मतलब काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो जाएगा और हमें नुकसान भी हो सकता है। चलिए अभी फ़िलहाल टीम हमारी फिर से अच्छी खासी बन चुकी है, चार गेंदबाज, चार ऑलराउंडर, दो बल्लेबाज और एक कीपर, तो कुल मिला के ज़बरदस्त टीम है। तो इस टीम को भी नेक्स्ट पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन दे देते। तो यहाँ पर इस टीम का कैप्टन मैंने थोड़ा हटके डिसाइड किया है, एच शिनवारी और एस मोमिन इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन मेरे रहने वाले गेंदबाज है दोस्तों दोनों के दोनों। और देख सकते हैं दोस्तों इन पर आ, मतलब कैप्टन पर करीब करीब पाँच परसेंट लोगों ने भरोसा किया है, तो वाइस कैप्टन पर करीब करीब तीन परसेंट से थोड़ा ज़्यादा ही लोगों ने भरोसा किया है। लेकिन दोस्तों फिर से प्रीव्यू करते हैं, जेड कमल को एज अ विकेट कीपर मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। बैटिंग में दो ही ऑप्शन है मेरे पास, एस ए अरीफ, जी अब्बास। इसके अलावा गेंदबाज बल्लेबाज माफ़ कीजिएगा ऑलराउंडर्स की बात करें, एम सिपॉन से मेरे पास, उसके बाद मेरे पास ए ए कुरैशी है, बी मसूद है और आई हुसैन को मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा, क्योंकि परफॉर्मेंस पे मत जाएगा दोस्तों, प्लेयर काफ़ी अच्छे, काफ़ी एक्सपीरियंस है और अपनी टीम में उनको जगह ज़रूर दीजिएगा। गेंदबाजी में मेरे पास चार ऑप्शन है, जे सादरान, एफ शहजाद, एस मोमिन और एच शिनवारी। तो कुल मिला के काफ़ी अलग और हटके टीम बनी है और ऑफकोर्स इस टीम को आपको ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए हंड्रेड परसेंट यूज करना ही करना है। स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर है, थोड़ा अलग और हटके है तो ग्रैंड लीग के जिताने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि ये टीम आपको ग्रैंड लीग जिता सके या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के देगी। कैप्टन की बात करें तो एच शिनवारी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस किया है अभी तक, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन एस मोमिन को बना रहा हूँ। पता नहीं इन दोनों पर काफ़ी कम लोगों ने भरोसा किया है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, लेकिन दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर करके आए हैं अभी तक इस दो तीन मैचेस की जो हुई अभी तक इनमें, तो, तो इसीलिए इन पर भरोसा करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि इन पर काफ़ी कम लोगों ने भरोसा किया है और ये अच्छा करने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है और इसी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग फिक्स करके आपको ये टीम ज़रूर देगी। तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये जोड़ी भी काफ़ी बेहतर रहने वाली है, काफ़ी फ़ायदा होने वाला है इस जोड़ी से भी। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी और आखिरी टीम में मैं यहाँ पर फिर से क्यू नॉरिस को लूँगा। अगर देखें दोस्तों तो यहाँ पर ए पुष्टि की बात कर लूँ तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, फिर भी अगर आप लेना चाहें तो ज़रूर ले सकते हैं। बैटिंग में मैं, मैं अभी अरीफ को ड्रॉप कर दूंगा, जी अब्बास के साथ साथ यहाँ पर एम अंसारी को भी लूँगा। चार ही पॉइंट दिए मुझे पता है दोस्तों, लेकिन अंसारी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और आप अपने टीम में इनको ज़रूर रखेंगे तो काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। ए रहमानी को रहमा रहमी को भी आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी अंसारी के साथ ही जाना चाहूँगा। अभी चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो जैसे कि आपको याद होगा कि आ, मैं एम सिपॉन्स को ले रहा हूँ, यहाँ पर ए ए ए कुरैशी को ले रहा हूँ। मैंने पिछली पहली टीम में डी स्कॉन को लिया था और दूसरी टीम में ड्रॉप कर दिया था, लेकिन इस बार मैं फिर उनको ले लूँगा और मसूद और आय हुसैन इनको भी यहाँ पर उनके साथ ज़रूर शामिल कर लूँगा, ताकि मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिले मुझे और ऑप्शन ज़्यादा से ज़्यादा बन सके। पाँच ऑलराउंडर के बाद मैं तीन गेंदबाजों को लूँगा इस टीम में, एस जे सादरान को लूँगा, एस मोमिन को लूँगा और यहाँ पर एम शिनवारी को भी इस टीम में शामिल कर लूँगा। तो इस तरह से यहाँ पर एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर आपको लगता है इस मोमिन को अगर आप ड्रॉप कर सकते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे दोस्तों। एस अदनान एक अच्छा ऑप्शन है और ओ सिद्दीकी एक अच्छा ऑप्शन है। तो इन दोनों में से अगर आप किसी को लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं इसी तरह से रखूँगा, मुझे कोई ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मैं काफ़ी अलग टीम बना चुका हूँ। अभी फ़िलहाल मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा और देखूँगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन मैंने बना है जी अब्बास भट्ट को। देख सकते हैं कम लोगों ने नहीं, करीब करीब सत्रह परसेंट लोगों ने इनको कैप्टन बनाया है। तो वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर लूँ तो जे सादरान को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। देख सकते हैं करीब करीब ग्यारह परसेंट लोगों ने इन पर भी भरोसा किया एज अ वाइस कैप्टन। चलिए टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे तो क्यू नोरिस है मेरे पास, उसके बाद मेरे पास दो ही बल्लेबाज है, जी अब्बास भट्ट और एम अंसारी। बात करें ऑलराउंडर की तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑप्शन है मेरे पास, पांच ऑलराउंडर के साथ मैं इस टीम में जाने वाला हूँ। एम सिपॉन्स है मेरे पास, ए ए ए कुरैशी है मेरे पास, डी स्कॉन टेन को ले रहा हूँ, बी मसूद को ले रहा हूँ, आई हुसैन को ले रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पर पांच ऑलराउंडर लेने के पीछे यही रीज़न है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अगर अच्छा पॉइंट आपको दे देते ना ये, तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए यहाँ पर मैं थोड़ा हटके करने जा रहा हूँ और दो ही बल्लेबाज लूँगा लेकिन पांच ऑलराउंडर लूँगा। गेंदबाजी में जे सादरान को ले रहा हूँ, एस मोमिन को ले रहा हूँ, एच शिनवारी को ले रहा हूँ। तो कुल मिला के काफ़ी अलग और हटके टीम बनने वाली है दोस्तों, इससे काफ़ी फ़ायदा होने वाला है आपको। और ऑफकोर्स आपको ये टीम भी ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना ही करना है। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ ना ही करे तो बेटर है, क्योंकि हमें कॉन्सेंट्रेट, हमें पूरा ध्यान देना है कि ग्रैंड लीग कैसे जीते या फिर बड़ी बड़ी लीग्स कैसे जीते। तो इसके चक्कर में हमें स्मॉल लीग पर ज़्यादा फोकस ना करते हुए ग्रैंड लीग या बड़ी लीग पर फोकस ज़्यादा करना होगा, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सके और हम अच्छे से अर्न कर सके। कैप्टन की बात करें, जी अब्बास भट्ट को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और एच जादरान को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों को अच्छे पॉइंट मिले हैं अभी तक और दोनों को अच्छे परसेंटेज मिले एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ भी जाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको और आप इस टीम से भी ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग जरूर कर सकते हैं। तो इसीलिए फिर से बता दूँ आपको ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए हंड्रेड परसेंट इस लीग को भी यूज, इस टीम को भी यूज़ करना ही करना है। एक अच्छा खासा बैट्समैन है, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, बैटिंग अच्छी कर सकता है, बॉलिंग अच्छी कर सकता है, मतलब आपको डबल, माफ़ कीजिएगा, एक अच्छा खासा बैट्समैन, एक अच्छा खासा गेंदबाज है, एक बैटिंग में अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है, एक गेंदबाजी में अच्छे खासे पॉइंट दे दे सकता है और अभी तक इन दोनों ने ऐसा किया भी है, तो इसीलिए यहाँ पर कोई रिस्क नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है कि इन तीनों टीमों में कुछ कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ दोस्तों आ, मैं अगर कुछ चेंजेस रहते हैं तो अपने टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो वहाँ पे चेंजेस भी बताऊँगा और हो सकता है ज़्यादा चेंजेस हो तो सीधे स्क्रीनशॉट भी शेयर करता हूँ या फिर एक चौथी टीम अगर फाइनल टीम देने की भी पूरी कोशिश करता हूँ। तो ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, ताकि ये सब फ़ायदे भी आपको हो सके। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय। दोस्तों अगर आप इन कैप्टन और वाइस कैप्टन भी चेंज करना चाहे या फिर टीमों में भी कुछ चेंजेस करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक दो ही चेंजेस कीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।